है जो आसे मम्यूंख गिरिव ने कि ऑलो सब्ले हो और आपके तैयरीं बहुत अच्छे से चल रही होगी जैसे कि आपको पता है कि टूडेक्ट काफी लंबे समय से इनत्यार कर रहे हैं यानि कि फरवरी महाँ से इनत्यार कर है साथ ही साथ जो है जिस चीज की बच्चे मांग कर रहे थे उसी चीज को आयोग ने स्विकारबी लिया है यानि कि कहने का मतलब यह है आरो-ए-ारो के लिए आयोग का बहुत बड़ा वदलाब आपको देखने के लिए मिला है जैसे अभी तुम्हें पता था कि इसी समय कुछ चीजों को देखा जा रहा था जैसे कि आगे हम देखने वाले हैं कि क्या चीज़ें हमारी दिख रही है चलिए देखते हैं आगे क्या है हमारा अपडेट देखते हैं आगे क्या है अपडेट जैसे कि आपको दिख रहा है यह देखे अकबार्व की आज एक कटिंग में पूरा-पूरा साप कहा गया है और साप क्या कहा गया है कि देखिए 10.76 लाग छातरुग परिक्षा सुचिता पूर्वक कराने को उठाया कदम पैटन बदलने से डेड़ दिन में होगी प्रारंभिक परिक्षा जी हाँ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से समिक्षा अधिकारी आरो साहिक समिक्षा अधिकारी ए आरो 2030 की प्रारंभि परिक्षा के पैटन में किये गए बदलाब से 10.76 चार अभ्यारतियों की परिक्षा डिर दिन में ही पूरी हो जाएगी पुरानी विवस्ता से चलते तो आयोग को परिक्षा कराने में तीन दिन लग जाते परिक्षा केंद्रों की अनुपलता और सुचिता पूर्व परिक्षा कराने के उद्धेशिय से ही आयोग ने पैटन बदलने का निर्णिया लिया है सरकार की गाइडलाइन के अनुसार सभी विशतर जुलों के राच्किय और साहता प्राप माध्धमित बै उच्च सिक्षन सहस्थानों को परिक्षा केंद्र बनाने पर भी एक दिन में अधिक्तम 4.8 लाग अभ्यारतियों को ही परिक्षा ही कराई जा सकती है जैसे कि पिछले महीने सिपाई भरती परिक्षा को देखते हुए मिला था सभी केंद्रों की अधिक्तम छमता का उप्योग करते तो पूराने पैटरन पर आरो यारो तीन दिन के समय लगता इसे देखते हुँ आयोग ने समान्य अध्यन और समान्य हिंदी जिसमें सब्द समान्य ग्यान ब्याकरण की अलग-अलग परिक्षा कराने की बज़ाए तीन गहंटे का एक परसन पतर कराने का फैसला लिया है तीन गहंटे की एक पाली होने के कारण 10,76,004 अभ्यारतिक परिक्षा तीन पालियों में डिर्ड दिन में ही संपन हो जाएगी इसका दूसरा लाव यह भी मिलेगा कि कम समय में परिक्षा होने से सुचित सुचिता बनी रहती है जितना अधिक समय परिक्षा कराने में लग कि ओर से ग्यारा फरवरी को 58 जीलों के तेजिस्तु साहस के अंदर प्राहमी परिक्षा कराय आयूजित की गई थी देखिए पहले जो होता था अब समझे मैं और आगे बताने चाहिए संसोदन हुआ क्या है वो यह हुआ था इसको थोड़ा सा जूम कर लेते जिससे कि आप इस परसन पत्र एगा 200 परसन आंगे जिसमें संवानिय अधिन 140 और संवानिय हिंदी 60 परसन पत्र रधायत अंक एक होगा पूर्सन पत्र का पून आंक 200 का होगा शमाबी तीन घंटे बिए मुक्षा एक शैसली पहले क्या होता था मैं आपको बताना जाओं पहले पहले यही यह हुआ है और बारे बजे के बीच एक पेपर होता था जिस हम कहते थे शामानिय अध्याद यह आपका एक पाली में होता था यह इसमें 140 प्रसन आते थे फिर तीन गणते का गया पर रहता था तीन गंते का फिर आपका तीन वजे से और चार वजे तक एक एक एकजाम होता था एक घंटे का इसमें समय रहता था तीन घंटे गयाब के बाद वहां 60 कोश्चन हिंदी के हुआ करते थी जबकि हिंदी को 60 कोश्चन 60 मिनट की दुरा तो नहीं होती थी यहां 20-30 मिनट में बच्चे हिंदी कर लेते थे टाइम ज्यादा लगता था पाली बदर ले तो अब इसका टाइम भी आप इधर एक घंटा 40 में सुरी 140 परसंद में दे सकते हैं तो इससे एक बच्चों का स्कूर बढ़ेगा बच्चों का बीच का जो समय है जो दूर दराज से सेंटर से आते थे बच्चे दूर दराज से पेपर देना आते थे वो सुचिता पूरबग जो है अपने घर जल्दी आते करम यतावत रहेगा यानि कुछ बच्चों का अभी में मानना यह चल ला था क्या सिलेबस चेंज हुआ है क्या सिलेबस चेंज हुआ है यह केबल एक्जाम का एक्जाम कराने का केबल पैटर्ण चेंज हुआ है पैटर्न चेंज हुआ के वल क्या हुआ है पैटर्न चेंज हुआ है ठीक है बीच का जो तीन घंटे का गैप था वो खतम कर दिया है और एक दिन में दो पाली करा दी गई है एक दिन में दो पाली करा दी गई है एक पाली जो होगी और दो पाली यानि कि एक पाली जो पेपर ह अगर दस वजे से कराते हैं तो कितने देख सबसजे तक यह एक बज Düstu कि तक रहेगी टिक और अगर दूसरी की बात करने तो दूसरी आगर कि तीन तीन वजे वह चेने का मतलब समझते हो ठंड के दिन हो जाएंगे लगभब क然后 और बहाँ पर छे बजना अंधिरा हो जाएगा तो इसमें कुछ और मिलेगा इसमें भी संसोदन देखने मिल सकता है यानि कि नो बजे से बारे हो सकता है और दो बजे से 2 बज़े से 5 बज़े तक का समय हो सकता है एक दिन में 2 पालिय इस तरीके से आ सकती है 9 से बार है और 2 से 5 3-3 गंटे की अब्दी हो जाएगी फिर अगले दिन फिर 9 से बार है तो अगर दिन को धियान में रखा जाएगा क्योंकि दिसंबर 22 का है 22 December को आप तुम्हें पता है सबसे छोटा दिन भी होता है तो इस चीज को दिमाग में रखते हुए यह हो सकता है फिलाल में अभी इसका कोई current update आया नहीं है कि क्या time ही हो सकती है मगर timing अनुसार यही हो सकती है तो प्यारे बचो लग जाएए अपनी मेहनत के साथ कटोब हम इसकी पहले बता चुके हैं आपको कटोब पहले बता चुके है कितने नंबर सेफ होने चाहिए आपके 140 में से आप 80-85 लिए और हिंदी में 60 में से लगबग एसमान के चलिए कि 48 से 50 लिए यह आपकी कटोब जो है बन जाएगी आप मेंस के लिए निकल जाओगे अराम से तो इतना भी करना बहुत टफ काम है क्योंकि जीएस के कोश्टन जो होते हैं बहुत ही पेचीदा कोश्टन होते हैं लेवल ठीक ठाक होता पर इसलिए तैयारी में अभी लग जाई बिल्कु करीब से तैयारी नहीं होगी अगर अ क्योंकि कुछ बच्चों का पुलिस का पेपर अच्छा गया तो वह आरो यारो पे ज्यादे रूची नहीं लेंगे ठीक है फिलाल भी परसेंटेज इस बार कम रहेगी क्योंकि एक्जाम और भी काफी है उनकी बच्चे तैयारी कर रहे हैं तो इस बीच में जो है जो बंड थे कोट का पेपर हो जायेगा उसी हम ठीक है उसी समय बच्चों की तैयारी Junior UPSC की चल रही होगी और उसी पैसि के पीसी स्केर की टिशारी भी कर रहे होंगे फ़ shipping PCS वाले बच्चे दे सकते हैं क्योंकि PCS और RO RO का पैटर्न थोड़ा थोड़ा परीका सेम होता है इसलिए वो दे सकते हैं मगर और जो एक्जाम बाले जैसे SSC GD वाले हो गए हैं उत्तर प्रोद्श पुलिस वाले हो चुके हैं यह बच्चे कम रूची देंगे कम रहेगी उपस्तिती की ठीक है जैसा भी होगा आपको बताया जागा मगर मिलते हैं अपने नए जानकारी पर जब तक के लिए जहें जवारत बंदे मातरम